शरद पूर्णिमा के पावन पर्व पर लगने जा रहा है चंद्र ग्रहण। बाल धोए या नहीं, मासिक धर्म में पूजा कैसे करें, व्रत कब और कैसे खोलना है, संपूर्ण जानकारी विधान इस वीडियो में आपको प्राप्त हो जाएगा। देर न करते हुए शुरू करते हैं। जैसे कि इस साल 2023 में 28 अक्टूबर के दिन चंद्र ग्रहण भी हो रहा है और पूर्णिमा का पावन व्रत भी किया जा रहा है। आप सभी को इससे पहले चैनल पर बताया गया है कि कब आपको खीर रखनी है और कब उसे ग्रहण करना है, संपूर्ण विधान बताया गया है। पूजा विधि भी उसी वीडियो में दी गई है, कृपया उस वीडियो को देखिए और अपना संपूर्ण नियम परिपूर्ण करें। देर न करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके प्रश्न मुझे प्राप्त हो रहे हैं कि चंद्रमा को अर्घ कैसे दें ताकि हमें जो है पूर्ण रूप से शरद पूर्णिमा का व्रत का फल प्राप्त हो। जैसे कि सूतक काल का समय लग जा रहा है 28 अक्टूबर को चार बजकर पाँच मिनट के आसपास से और रात्रि को एक बजकर एक डेढ़ बजे के आसपास से जो है सूर्य चंद्र ग्रहण हो रहा है। तो भारत में भी सूतक काल पूरी तरह से लागू है। ऐसी स्थिति में व्रत तो हमें करना होगा। पूजा पाठ के जो विधान होंगे वह चार बजे से पहले पहले हम सभी को कर लेना चाहिए। परंतु चंद्रमा को अर्घ कैसे दे, इस बारे में आपके प्रश्न प्राप्त हो रहे हैं। तो सबसे पहले चंद्रमा को आप अर्घ नहीं दे सकते हैं इस दिन प्रत्यक्ष रूप से, परंतु अप्रत्यक्ष रूप से आप देंगे। चार बजे के आसपास या तो सूर्य देवता को आप अर्घ दे दें, चंद्र देवता का भी ध्यान करते हुए आप सभी दे देंगे, नहीं तो आप सभी जो है शाम को चार बजे से पहले पहले ही आप सभी एक थाली में एक थाली में चंद्रमा का स्वरूप बना लेंगे, चंदन से बना लेंगे या किसी भी स्वरूप से बना लेंगे। उसमें ही आप चंद्र देवता का आवाहन करते हुए उसी में जो है या जो है उसके बाद तो सूतक लग जाएगा, किसी भी तरह से पूजा पाठ की ही नहीं जा सकती, भगवान को स्पर्श ही नहीं करना है। ऐसी स्थिति में आप एक थाली में चंद्र देवता को मानकर चार बजे से पहले पहले ही उनका आकार बनाकर आप सभी उन्हें दूध मिश्रित जल से, जैसे हमेशा आप पूर्णिमा की रात को अर्घ देती हैं, ठीक उसी तरह से दिन में ही आप सभी अर्घ दे देंगे। ठीक है, यह जानकारी हो गई। अब बात सवाल आता है बाल धोएं या नहीं। पूर्णिमा व्रत हो या किसी भी व्रत में कहा जाता है बाल धोने से बचना चाहिए। खासतौर पर अमावस्या और पूर्णिमा पर ग्रहों की दशा बदलती है, जिस कारण से चंद्रमा मन के कारक हैं, मन मस्तिष्क पर कहीं ना कहीं इसका प्रभाव पड़ता है। वहीं दूसरी ओर यह कहा जाता है कि आप सभी को जो है बाल धो लेने चाहिए। व्रत में बाल न धोने के पीछे एक कारण यह है कि आजकल जो शैम्पू वगैरह होते हैं उनमें कई तरह के मीट का सेवन अर्थात मीट, मांस, अंडा इत्यादि जो व्रत को खंडित करने वाली चीज़ें होती हैं, लंबे समय तक उसे रखने वालों को सिल्की बनाने के लिए सुगंधित द्रव्यों का इस्तेमाल किया जाता है, जो व्रत को पूर्ण रूप से खंडित कर देते हैं, खत्म कर देते हैं। इस कारण भी व्रत के दिन बाल धोने से मना किया जाता है। तो आप अपने क्षेत्र के अनुसार जैसा रिवाज है उस अनुसार की लीज कर लीजिएगा। जहाँ तक संभव हो व्रत के दिन बाल धोने से बचे। सिर्फ जल के छींटे स्वयं मस्तक पर डाल लें, जिससे कि आप बाल धोने के परिपूर्ण के बराबर ही फल प्राप्त कर सके। ठीक है, यह बात भी यहाँ क्लियर हो गई।
अगर आपके यहाँ ऐसा रिवाज है कि इन चीज़ों को नहीं मानते, सामान्य तौर पर बाल धोते हैं, तो बाल धोने में कोई बुराई नहीं है। दो तथ्य हैं, इनमें से कोई जो आपको लगे कि यह सही कह रहे हैं तो उस अनुसार अपनी पूजा विधान को संपन्न करें। दो प्रश्न यहाँ पर कंप्लीट हो गए। बात आती है तीसरे प्रश्न पे। तीसरा प्रश्न है कि हमें व्रत कब खोलना चाहिए, क्योंकि इस दिन सामान्यतया हम सभी क्या करते थे कि पूर्णिमा का व्रत करते थे और रात को चंद्र देवता को अर्घ देते थे और उसके बाद जो है अपने व्रत का पारण कर लेते थे। परंतु इस बार तो चार बजे ही सूतक हो जा रहा है। ऐसी स्थिति में क्या करें? सूतक काल में भोजन नहीं किया जाता, किसी भी तरह से व्रत के नियम जो है उसके बाद पूर्ण रूप से नहीं लागू होंगे, क्योंकि हमें भगवान को स्पर्श नहीं करना, कथा इत्यादि पहले ही सुन लेनी है, पढ़ लेनी है, विधि विधान से पूजन भी कर लेना है। तो आप सभी दिन के समय में ही जब चार बजे से पहले पहले ही कुछ फल इत्यादि खा लीजिए और कई भक्तजन खोल भी लेते हैं। अभी मुझे अपने पास में ही एक आंटी जी मिली थी जो वृद्ध थी, उनसे मैंने पूछा तो वह कह रही थी कि हम साधारण सरल तरीके से सत्यनारायण भगवान का पूजन करते हैं, उसके बाद अपने व्रत की कथा इत्यादि सुनते हैं और व्रत खोल लेते हैं। एक समय ही भोजन करते हैं, रात को भोजन नहीं करते। तो अपनी अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार है, जहाँ तक संभव हो चार बजे के समय में व्रत न खोलते हुए आप सभी फलाहार, दूध, दही इत्यादि फलाहार पूर्ण रूप से कर लीजिए। हम अन्य व्रतों में भी करते ही हैं, तो दूध, फल इत्यादि का सेवन आप सभी भरपूर पेट के रूप में अर्थात परिपूर्ण रूप से कर लीजिएगा, ताकि चार बजे बाद भी आप अपने व्रत को न खोलते हुए सुबह के समय घर की साफ सफाई करें। सूतक लगा है, गंगा जल छिड़काव करें, गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करें। उसके बाद सभी देवी देवताओं का पूजन विधान करने के बाद आप सभी अभी तक व्रत में ही हैं, ऐसी स्थिति में सुबह के समय अपने व्रत का पारण करें। इस तरह से जो है आप सभी पूर्णिमा का, जो शरद पूर्णिमा सबसे बड़ी पूर्णिमा मानी जाती है, उसका पूजन का विधान संपूर्ण रूप से प्राप्त कर लेंगे। इस तरह से यह जानकारी है। अब बारी आती है खीर कब बनानी है। देखिए, 28 अक्टूबर शरद पूर्णिमा की रात तो चंद्र ग्रहण है, तो 28 अक्टूबर की रात तो हम सभी नहीं रख सकते हैं। यह हो सकता है कि चंद्र ग्रहण ढाई बजे समाप्त हो जाएगा, ठीक है, रात को चंद्र ग्रहण समाप्त हो जाएगा। चार बजे से पहले पहले खीर अपनी रसोई में बनाकर छोड़ दीजिए और उसके अंदर आप सभी कुशा और तुलसी पत्र डालकर रख दीजिए ताकि वह दूषित नहीं हो। ढाई बजे के आसपास आप जग कर रात्रि में स्नान कर लीजिए और थोड़ा सा सफाई इत्यादि जो करते हैं वह कर लीजिए। सफाई नहीं कर पाते तो आप स्नान कर लीजिए और उस डेगची को लेकर ढककर आप सभी छत पर रख आइए। वह रात भर चंद्रमा की शीतल रोशनी से पावन हो जाएगा, ग्रहण समाप्त हो चुका है। यह भी कर सकते हैं, नहीं तो सत्ताईस तारीख या अट्ठाईस तारीख को तो नहीं कर पाएंगे, 27 की रात को आप चंद्रमा की रोशनी में रख सकते हैं या 29 को भी रख सकते हैं। क्या करें जी, इस बार परिस्थितियां ही कुछ ऐसी हैं, समय एक जैसा नहीं रहता, यही सही बात है। हर साल हम सभी बड़े विधि विधान से रहते थे, करते थे, परंतु इस बार कुछ ऐसी परिस्थितियां विपरीत हुई हैं तो ऐसा ही करना सही होगा। चाहे तो रात्रि ढाई बजे बाद खीर बनाकर रख सकते हैं, घर को शुद्ध कर कर, साफ सफाई कर कर, रसोई की स्वयं भी शुद्ध होकर, नहीं तो आप 27 को रख सकते हैं, 29 को रख सकते हैं। आप इन तीन ऑप्शनों में किसी एक को चुनकर कर लीजिएगा। यह खीर पावन पवित्र मानी जाती है। दिन में ही खीर बना लीजिए। घर की सभी सामग्रियों में आप सभी तुलसी का पत्ता और कुशा डालकर रख लीजिए, अशुद्ध हो जाएंगे। सूतक पूरी तरह से मान्य है। 4 बजे बाद भगवान को स्पर्श नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। मासिक धर्म है तो आप सभी कैसे पूजा करें, यह भी प्रश्न आते हैं। व्रत आप नियमित रूप से करें, कोई दिक्कत की बात नहीं है, परंतु भगवान जी को स्पर्श नहीं करें। आपके नाम की पूजा, सत्यनारायण व्रत की कथा अन्य व्यक्ति आपको सुना देंगे, कर देंगे, फल आपको परिपूर्ण रूप से प्राप्त होगा। इस तरह से यह जानकारी है। पहले ही चैनल पर जो है वीडियो आ चुका है कि कैसे आप सभी जो यह पूर्णिमा व्रत है इसका विधि विधान से शरद पूर्णिमा का पूजन करें, नियमित रूप से कैसे आपको विधान करना है, चैनल पर वीडियो है, देखिए और अपना जीवन सार्थक करें। आज का वीडियो आपके लिए उचित उपयोगी रहा हो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कोई भी सवाल रह जाए पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। चैनल पर नए हैं तो आप सभी कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं यह भी बताइएगा। आ, इसके साथ साथ कार्तिक माह से संबंधित वीडियोस आ रही हैं। अपना जीवन सार्थक करें। यह दिन बहुत विशेष माना जाता है। सुबह आप सभी विशेष तौर पर पीपल वृक्ष की पूजा करें, महादेव पर कच्चा दूध चढ़ाएं। चंद्रमा की स्थिति कुंडली में इससे मजबूत बनती है। सफ़ेद रंग की वस्तु सभी भक्तजन दान करें। मेष राशि पर चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, उनको सजग रहने की आवश्यकता है, परंतु साथ साथ सभी भक्तजन अपना ध्यान रखें और चंद्रमा से संबंधित चीज़ें सुबह के समय उठकर दान करें। एक समय का भोजन आवश्यक रूप से दान करने का प्रयत्न करें। जय माता दी।